BSc second year students, आज हम cockroach के body division के बारे में रीड करेंगे। इससे पहले वीडियो के अंदर हम लोगों ने इसका classification, habit, habitat, external feature, shape, size, segmentation आदि के बारे में पढ़ लिया था। ठीक है, आज हम वापस इसका जो डिवीजन था उसको कंप्लीट करेंगे, जिसको हमने स्टार्ट कर दिया था। cockroach की जो बॉडी थी वो तीन पार्ट में डिवाइड थी, मेन, हेड, थॉरेक्स और एब्डोमन। हेड के जो अलग-अलग पार्ट्स थे उनको हम मैंने एक्सप्लेन कर दिया था। Epicranial plate, frons, clypeus, genae, ये सब हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। ठीक है, और जो हेड का के अपेंडेजेस हैं इसमें सबसे पहले वन पेयर एंटीना होता है जो तीन पार्ट में डिवाइड होता है, स्केप, पेडिसिल और फ्लैजिलम, प्रवृंत, वृंत और कशाब। ठीक है, और नेक्स्ट जो होते हैं इसके, अ, पांच अन्य जो अपेंडेजेस होते हैं। ठीक है, टोटल कितने होते हैं सिर में? छह जोड़ी अपेंड उपांग होते हैं, जिनमें से एक जोड़ी एंटीना या श्रृंगिका हो गई, और जो पांच जोड़ी उपांग होते हैं उनको संयुक्त रूप से माउथ पार्ट्स या मुखांग कहते हैं, जिसमें सबसे पहले आता है लेब्रम या उदरवोष्ठ, जिसको अपर लिप्स भी कहते हैं। ठीक है, अपर लिप्स कहते हैं। और ये अपर लिप्स जो होता है वो क्लाइपियस, इसके हेड का जो पार्ट है क्लाइपियस थर्ड नंबर का, उससे जुड़ा हुआ होता है। इसको आप लोग डायग्राम में देखिए, ऊपर जो सबसे पहले लेब्रम का डायग्राम आपके सामने शो हो रहा है। ठीक है, ये एक चौड़ी आयताकार प्लेट के जैसी संरचना होती है, क्लाइपियस से जुड़ा हुआ है, और उसके नीचे अधर सतह जो होती है उसके ऊपर रस संवेदी शूक गैस्टेटरी सीटा की दो पंक्तियां लगी हुई होती हैं जो उसको टेस्ट का ज्ञान कराती हैं, और ये, अ, फ्लेक्सिबल मसल्स के द्वारा क्लाइपियस से जुड़ी रह, रहती हैं। और ये जो फ्लेक्सिबल लचीली पेशियां जो हैं इनमें जब संकुचन होता है उससे ये ऊपर नीचे गति करता है, और ये इसके हेड के जो थर्ड सेगमेंट होता है वहाँ ये पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आता है मैंडिबल। ठीक है, मैंडिबल जो पार्ट होता है ये काले रंग का कठोर उपांग होता है, जो, अ, cockroach का जो मुख द्वार होता है उनके दोनों पार्श्वों में लेटरल साइड में ये स्थित होते हैं। और ये मैंडिबल के, अ, त्रिभुजाकार मतलब ट्रायंगुलर शेप का कठोर काइटिन से बना हुआ पार्ट होता है, और इसके अंदर तीन बड़े और बहुत सारे छोटे-छोटे नुकीले उभार होते हैं। ये डेंटिकल्स देख रहे हैं आप, डेंटिकल्स होते हैं, ये डेंटिकल्स शो हो रहे हैं, मोलर एरिया और डेंटिकल्स।
नुकीले उभार होते हैं और उनमें एक छोटा सा छोटा सा इसमें चवर्णक क्षेत्र भी होता है जिसको प्रोस्थिका कहते हैं, ठीक है। उस पर भी संवेदी रोम पाए जाते हैं। और ये जो इनके नुकीले उभार या डेंटिकल्स होते हैं, ये इंटरलॉकिंग, ये आपस में ये दोनों इंटरलॉकिंग का काम करते हैं, ठीक है। और इंटरलॉकिंग का कार्य करके और ये भोजन के कुतरने का जो कार्य होता है वो उसका संपादन करते हैं। और जो इसका चिकना चवर्णक मतलब प्रोस्थिका क्षेत्र जो होता है वो भोजन को पीसने वाली सतह होती है। और ये जो मैंडिबल होते हैं वो इसके सिर के जो फोर्थ सेगमेंट, चौथा सेगमेंट है, उसका उपांग है ये मैंडिबल, ठीक है। नेक्स्ट आता है फर्स्ट पेयर मैक्सिला, ठीक है। मैक्सिला देखिए इधर डायग्राम, ठीक है। ये वही मुख द्वार जो है उसके पार्श्व में स्थित होते हैं और सेगमेंटेड, आप देख रहे हैं अलग-अलग सेगमेंट इसके बने हुए हैं, खंडयुक्त उपांग होते हैं, ठीक है। और ये कई खंडों से क्योंकि मिलकर बना हुआ है और इसका जो सबसे आ, आधारी खंड जो होता है वो कार्डो कहलाता है, कार्डो, इसको देखिए कार्डो कहलाता है। और स्टाइपेज होता है सेकंड पार्ट जो कि इसके साथ कार्डो के साथ राइट एंगल पर जुड़ा हुआ होता है, 90 डिग्री के कोण पर जुड़ा हुआ है। और ये दोनों कार्डो और स्टाइपेज ये दोनों मिलकर प्रोटोपोडाइट का निर्माण करते हैं। इन दोनों को मिलाकर बोलते हैं प्रोटोपोडाइट। और स्टाइपेज का जो बाहरी किनारा है वहाँ से एक पतला सा पांच खंडों वाला, ये आप लोग देख रहे हैं ये इधर साइड में लेफ्ट साइड में निकल रहा है, पांच खंड वाला एक्सोपोडाइट जुड़ा हुआ होता है, ठीक है, जिसको मैक्सिलरी पल्प कहा जाता है। ये देख रहे हैं आप मैक्सिलरी पल्प, पूरा ये जो स्ट्रक्चर है यहाँ से निकल रहा है स्टाइपेज के ये इस किनारे से, वो मैक्सिलरी पल्प कहलाता है। पांच खंड होते हैं इसमें, ठीक है। और इस मैक्सिलरी पल्प का ये जो स्टार्टिंग का ये पार्ट है यहाँ पे, इसको बोलते हैं आधारी भाग पेल्पिफर कहलाता है, ठीक है। और इस पे कठोर संवेदी रोम पाए जाते हैं, सेंसिट सेंसरी सीटा पाए जाते हैं। इसको आप नेक्स्ट डायग्राम में देखो, ये डायग्राम आपको नेक्स्ट स्लाइड में ज़्यादा क्लियर होगा। ये देखिए, ये कार्डो और ये स्टाइपेज और जस्ट यहाँ से ये पेल्पिफर, ये palpifer P A L P I F E R, ये थोड़ी सी स्पेलिंग जो है इसकी इधर कट गई है, बट ये है। अब इसके अंदर डायग्राम बिल्कुल क्लियर है। ये पेल्पिफर, फिर one two three four five, ये पांच इसके सेगमेंट हैं मैक्सिलरी पल्प में, ठीक है। इस डायग्राम में बिल्कुल क्लियर है। और आधारी भाग इसका पेल्पिफर कहलाता है और स्टाइपेज के भीतर की तरफ, भीतर की तरफ एंडोपोडाइट जुड़ा हुआ होता है और ये एंडोपोडाइट दो पार्ट से बना हुआ होता है, ठीक है, जिसमें पहला बाहरी भाग जो होता है वो गैलिया, ठीक है, गैलिया कहलाता है, और जो भीतरी भाग है ये, ये लेसिनिया कहलाता है, ठीक है। ये पार्ट लेसिनिया है और ये बाहरी पार्ट गैलिया होता है। और ये गैलिया जो होता है हुड लाइक होता है, हुड की तरह छत्र रूपी होता है, और लेसिनिया जो होता है कठोर और पंजेनुमा, पंजेनुमा संरचना होती है। और इसमें आगे की तरफ लेसिनिया में छोटी छोटी दंतिकाएं, दंतिकाएं पाई जाती हैं इसके अंदर, और इस लेसिनिया की सहायता से ही ये मैक्सिला जो है भोजन को उस समय पकड़े रहता है जब मैंडिबल भोजन को चबाता है, उस समय ये लेसिनिया जो होती है भोजन को पकड़ के रखती है। और ये जो फर्स्ट पेयर मैक्सिला है ये सिर के पांचवें खंड के उपांग होते हैं। इसको एक बार आप लोग फिर गैलिया और लेसिनिया को पिछली ये जो डायग्राम है इसमें देख लीजिए, गैलिया, ठीक है, और ये लेसिनिया, ठीक है, लेसिनिया उसको होल्ड करके रखता है। जब मैंडिबल भोजन को चबा रहा होता है तब ये इसको होल्ड करके पकड़ कर रखता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है सेकंड पेयर ऑफ मैक्सिला या फिर लेबियम, ठीक है। ये देख रहे हैं बीच में सेंटर में डायग्राम देख रहे हैं आप, लेबियम। ये जो द्वितीय जोड़ी जंबिकाएं हैं आपस में मिलकर संयुक्त तो होकर संरचना बनाती हैं जिसको लेबियम बोलते हैं या इसको अधरोष्ठ भी कहा जाता है। ये मुख गुहा जो इसकी होती है ओरल कैविटी, उसके अधर तल पर वेंट्रल सरफेस पे जो प्रथम जोड़ी जंबिकाएं होती हैं उसके पीछे स्थित होता है। और लेबियम का जो ये आधारी भाग होता है चपटा प्लेटनुमा होता है, ठीक है, जिसको सबमेंटम कहते हैं। ये शो हो रहा है इसमें, इसको सबमेंटम कहते हैं।
लेबियम का आधारी भाग जो है चपटा प्लेट नुमा होता है, जिसको सबमेंटम कहते हैं, और सबमेंटम के आगे की तरफ छोटी सी प्लेट होती है, ठीक है, जिसको मेंटम कहा जाता है, और मेंटम के ठीक ऊपर ये प्रीमेंटम होता है, ठीक है, प्रीमेंटम पाया जाता है। तो इस तरह से सबमेंटम, मेंटम और प्रीमेंटम ये तीनों मिलकर सेकेंड पेयर मैक्सिला, मैक्सिला जो होती है उसके प्रोटोपोडाइट का निर्माण करती हैं, ये तीनों संरचनाएं मिलकर। और लेबियम के पार्श्व तल से, लेटरल सरफेस से एक एक तीन खंड वाली थ्री सेगमेंटेड संरचना निकलती है, जिसको लेबियल पल्प कहते हैं। ये देख रहे हैं आप, labial palp one two three, three segmented, दोनों लेटरल साइड से निकलती है, थ्री सेगमेंटेड स्ट्रक्चर निकलता है जिसको लेबियल पल्प कहते हैं, ठीक है। और, और ये जो लेबियल पल्प होती है उसका ये जो आधारी खंड है इसको बोलते हैं पैल्पिजर। ये आप लोग नेक्स्ट डायग्राम में देखो, ये देखिए इस डायग्राम में आप लोगों को क्लियर होगा। Submentum, mentum, prementum, submentum, mentum, prementum, ये तीनों पार्ट्स मिलकर प्रोटोपोडाइट का निर्माण कर रहे हैं। और इसके साइड से ये लेबियल पल्प निकल रही है। लेबियल पल्प का ये जो आधारी भाग है वो पेल्पिजर कहलाता है, ठीक है, पेल्पिजर कहला रहा है, ठीक है। और प्रीमेंटम का जो ये स्वतंत्र सिरा है, यहाँ से संरचना निकल रही है ग्लोसी, ठीक है। प्रीमेंटम के स्वतंत्र छोर से छोटी-छोटी दो संरचनाएं निकलती है जिसको ग्लोसी कहते हैं, और उसके भीतर की तरफ पैराग्लोसी पाए जाते हैं, पैराग्लोसी, और ये बीच में दो छोटी-छोटी ग्लोसी, और ये दोनों संरचनाएं मिलकर एंडोपोडाइट का निर्माण करती हैं, ठीक है। और ग्लोसी और पैराग्लोस, ग्लोसा और पैराग्लोसा दोनों को मिलाकर लिगुला कहा जाता है। और ये सर के छठे उपांग का निर्माण, छठे खंड के उपांग होते हैं ये। नेक्स्ट आता है हाइपोफेरिंक्स या अधोग्रसनी, ठीक है, अधोग्रसनी। आ, तो लेबियम की जो डॉर्सल सरफेस पर और लेब्रम से ढकी हुई और प्रथम जोड़ी जंबिकाओं के बीच में एक नलिकाकार संरचना पाई जाती है जिसको हाइपोफेरिंक्स कहते हैं। ये देखिए आप लोग, हाइपोफेरिंक्स कहते हैं ये।
और ये जिह्वा मतलब टंग की तरह कार्य करती है, मुख गुहा में पाई जाती है, टंग की तरह कार्य करती है। और इसकी जो अधर सतह होती है वेंट्रल सरफेस के ऊपर सहलारवाहिका सलाइवरी डक्ट आकर इसके खुलती है, ठीक है। तो ये हो गए इसके माउथ पार्ट्स, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है इसका थोरेक्स पार्ट, ठीक है। थोरेक्स पार्ट में आप लोग ये देखिए, थोरेक्स जो होता है वो तीन खंडों सा ती, तीन सेगमेंट से बना हुआ होता है, जिनको प्रोथोरेक्स अग्रवक्ष, मीजोथोरेक्स मध्यवक्ष, मेटाथोरेक्स पश्चवक्ष कहा जाता है। और वक्ष के जो प्रत्येक खंड होता है उसमें एक जोड़ी वॉकिंग लेग्स पाई जाती है, वन पेयर वॉकिंग लेग्स पाई जाती है, चलन टांगे, ठीक है। और ये जो इसकी मध्य वक्ष होती है मीजोथोरेक्स और मेटाथोरेक्स, उन पर एक एक वन वन पेयर विंग्स पाए जाते हैं, ठीक है। तो और तो वॉकिंग लेग्स और विंग्स इन दोनों को क्या बोलते हैं, थोरेक्स अपेंडेजेस, ठीक है। और क्योंकि इसमें तीन जोड़ी वॉकिंग लेग्स पाए जाते हैं इसलिए इसको हेक्सापोडा भी कहा जाता है, ठीक है। अब आता है नेक्स्ट इसकी वॉकिंग लेग्स। वॉकिंग लेग्स जो होती है इसमें सिमिलर स्ट्रक्चर होता है इनका और पांच इसमें पोडोमियर्स पाए जाते हैं, ठीक है। वो निम्न क्रम में जमे हुए होते हैं, कॉक्सा, ट्रोकेंटर, फीमर, टिबिया और टार्सस, ठीक है। इसको आप लोग डायग्राम में देखिए एक बार, ये देखिए, ये डायग्राम देखिए। सबसे पहले कॉक्सा, जिसे कक्षांग भी बोलते हैं, कक्षांग ये चौड़ा छोटा खंड होता है, ठीक है। और सबसे आधारी बेसल सेगमेंट है, आधारी खंड होता है ये, ठीक है। और जॉइंटेड, जॉइंटेड सेगमेंट है, ठीक है, जो कि प्लूरोन, इसके जो थोरेसिक सेगमेंट है उनसे जुड़ा हुआ है, प्लूरोन और स्टर्नम के बीच में ये जुड़ा हुआ होता है। और इसके अलावा फ्रीली, और ये नेक्स्ट इसका पार्ट होता है ट्रोकेंटर, जो कि डायग्राम में दिख रहा है, ट्रोकेंटर, ट्रोकेंटर से जुड़ा हुआ होता है। ये साइज में थोड़ा छोटा होता है और ये जो ट्रोकेंटर होता है फ्रीली मूवेबल होता है, कॉक्सा के ऊपर मूव करता है, लेकिन ये आगे की तरफ जो फीमर से जुड़ा हुआ होता है फिक उसके साथ फिक्स्ड होता है, ठीक है। इसके नेक्स्ट पार्ट है फीमर। फीमर जो पोडोमियर होता है बहुत लंबी, लॉन्ग और ब्रॉड पोडोमियर है, ठीक है। और इसके ऊपर ये एक कांटेदार संरचना होती है, लंबी दृढ़ बेलनाकार है और कांटेदार संरचना होती है। और इसके जस्ट नेक्स्ट टिबिया पाई जाती है। टिबिया जो होता है सबसे लंबा पोडोमियर होता है पदखंड, और ये भी कांटेदार पदखंड होता है, ठीक है।
और इसके ऊपर टिबिया स्पर भी पाए जाते हैं और स्टाउट कड़क ब्रिस्टल इसके ऊपर पाए जाते हैं टिबिया के ऊपर। इसके बाद आता है टॉर्सस पार्ट, ठीक है। टॉर्सस पार्ट ये सबसे पतला पोडोमियर होता है और इसमें खुद में पांच इसके खंड होते हैं जिनको टार्सोमियर्स कहा जाता है। इन पांचों खंड को संयुक्त रूप से टार्सोमियर्स कहा कहते हैं। और ये जो प्रथम पांच टार्सोमियर्स होते हैं उनकी जो अधर सतह होती है उस पर एक कोमल गद्दीनुमा संरचना होती है जिसको प्लेंटुला, कोमल गद्दी होती है जिसको प्लेंटुला कहा जाता है प्रथम चार टार्सोमियर्स पे। और जो अंतिम जो टार्सोमियर्स होता है जिसे प्रीटॉर्सस कहते हैं उसके अंतिम सिरे पर, अंतिम सिरे पर इसके दो नखर पाए जाते हैं और इन दोनों नखर के बीच में भी एक छिद्र वाली गद्दी पाई जाती है जिसको पल्विलस बोलते हैं। यहाँ पर पल्विलस बोलते हैं इसको। और ये जो पल्विलस होती है, पदपल्प जिसको कहते हैं, इस पर चिपचिपी गद्दियां पाई जाती हैं। इनकी सहायता से ये cockroach चिकनी सतह के ऊपर चल सकते हैं इनकी सहायता से। ये भी इसमें भी डायग्राम दिखा है, प्रीटॉर्सस क्लोज दोनों दिखाए गए हैं, ये दोनों क्लोज और एरोलियम गद्दीनुमा संरचना होती है जिससे चिपचिपा सिक्रेशन निकलता है, जिससे ये चिकनी सतह पर आ जा सकती है, ठीक है। और इसके जो विंग्स होते हैं, विंग्स जो होते हैं cockroach में दो जोड़ी विंग्स पाए जाते हैं और जो एक जोड़ी मध्यवक्ष से मीजोथोरेक्स से निकलते हैं और एक जोड़ी मेटाथोरेक्स जो है पश्चवक्ष से निकलते हैं, ठीक है। और मध्यवक्ष से जो निकलते हैं, मीजोथोरेक्स से जो पंख निकलते हैं वो लेदरी होते हैं, चिम्मड़ बिल्कुल लेदर टाइप होते हैं जिनको इलिट्रा या टैगमिना कहते हैं। और जब ये विश्राम की अवस्था में होते हैं तब ये जो पश्चवक्ष से मेटाथोरेक्स से जो पंख निकलते हैं उनको ढक के रखते हैं। अर्थात मतलब ये जो इलिट्रा या टैगमिना है लेदरी है, बट ये उड़ने के काम नहीं आते हैं। उड़ने के काम कौन से आते हैं? जो मेटाथोरेक्स से जो विंग्स निकलते हैं जो कि ट्रांसपेरेंट होते हैं, ठीक है, पारदर्शी और झिल्लीनुमा मेम्ब्रेनस होते हैं, उड़ने के काम वे आते हैं। और ये सिर्फ इसको जब वो उड़ने के बाद उड़ान बंद हो जाती है तो उसको वापस इलिट्रा कवर कर लेते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट इसका कि इसकी जो उदर होता है, उदर पार्ट जो होता है इसका, एब्डोमन जो होता है, एब्डोमन में cockroach के टेन सेगमेंट पाए जाते हैं, ठीक है, टेन सेगमेंट इसके पाए जाते हैं।
और जो एब्डोमेन के पिछले सिरे होते हैं वो छोटी साइज में, लेंथ उनकी छोटी होती है। पिछले वाले जो खंड होते हैं लेंथ में छोटे होते हैं, टेलीस्कोप्ड अंतर्विद जिसको बोलते हैं। और उधर का जो अंतिम खंड होता है उसमें एक जोड़ी संधियुक्त एनल सिरस पाई जाती है, गुदीय सिरस पाई जाती है। और नर cockroach में जो नवा खंड होता है उससे एक जोड़ी धागे के समान संरचना निकलती है जिसको एनल स्टाइल कहा जाता है। इसको आप लोग डायग्राम में देखिए, ये देखिए, ये डायग्राम देख रहे हैं, ऊपर वाले ए बी सी जो है वो मेल जो है मेल cockroach के डायग्राम दिखा रखे हैं इसमें। इसका डोर्सल व्यू है, इसमें देखिए टेंथ सेगमेंट, ठीक है, टेंथ सेगमेंट से एनल सर्कस दिखा रखी है, एनल सर्कस या एनल सिरस दिखा रखी है, टेंथ सेगमेंट से निकल रही है ये, ठीक है। और ये जो वेंट्रल सरफेस है इसमें आप लोग देखिए कि जो नाइन्थ सेगमेंट दिखाई दे रहा है मेल के अंदर, ये सिर्फ मेल में नाइन्थ सेगमेंट दिखाई देते हैं, फीमेल में नहीं दिखाई देते हैं। आ, इस नाइन्थ से एनल स्टाइल यहाँ से निकल रहा है जो दिखाई दे रहा है इसमें एनल स्टाइल, और ये इसकी लेटरल सरफेस है, लेटरल दिखाई दे रही है एनल सर्कस टेंथ सेगमेंट से, और नाइन्थ स्टर्नम जो है इससे एनल स्टाइल निकली हुई है। और इसी तरह ये देखिए फीमेल का सेवन सेगमेंट तक उसके क्लियर दिखाई देते हैं, बाद में ये बहुत ओवरलैपिंग भी बिल्कुल पास पास हो जाते हैं, अंतर्विद हो जाते हैं। टेंथ टर्गम जिससे एनल सर्कस निकली हुई है, ठीक है, लेकिन इसके अंदर ये इसका वेंट्रल व्यू देखिए, वेंट्रल व्यू के अंदर देखो नर cockroach में तो नौ और मादा के अंदर केवल सात ही स्टर्नल स्टर्ना दिखाई देते हैं, इसमें फिफ्थ सिक्स सेवन तक दिखाई दे रहे हैं। मादा के अंदर क्या होता है, सातवीं स्टर्नम जो होती है वो बड़ी हो जाती है, बड़ी होकर नौकाकार संरचना बन जाती है, और आठवीं और नवीं जो स्टर्ना होती है उसको वो ये कवर कर लेती है, ठीक है। और आठवीं और नवीं जो स्टर्ना होती है वो गाइनेट्रियम नामक कक्ष बनाती है, ठीक है, और उस गाइनेट्रियम नामक कक्ष बनाती है जिसका पश्च भाग उथिकल चैम्बर कहलाता है, ठीक है, उथिकल चैम्बर कहलाता है, जो डायग्राम में आप लोग अभी देखोगे। और ये जो फीमेल का ही लेटरल व्यू दिखा रखा है इसमें, ऊपर देखिए एनल सर्कस और ये जेनाइटल पाउच बीच में दिखा रखा है इसमें, स्पाइरेकल, जेनाइटल पाउच और नीचे वॉल्व ऑफ ओविपोजिटर, ये देख रहे हैं सेवन के वॉल्व ऑफ ओविपोजिटर। ओविपोजिटर क्या होता है? एक ट्यूब लाइक ऑर्गन होता है, ट्यूब के जैसी संरचना होती है, जिसको स्पेशली इंसेक्ट किस लिए करते हैं? एग लेइंग के लिए, अंड एग लेइंग के लिए इसको यूज में लेते हैं ओविपोजिटर को। अब आप लोग देखिए मेल और फीमेल में मेन अंतर क्या है। ये देखिए मेल cockroach और फीमेल cockroach, बट ये देखिए मेल cockroach का एब्डोमेन लॉन्ग होगा बट नैरो होगा। आप ये जो डायग्राम नीचे देख रहे हैं ये दोनों डायग्राम अपोजिट हो गए हैं। जो मेल cockroach के नीचे बना हुआ डायग्राम है वो फीमेल का है, ठीक है। बुक में ये गलत दे रखा है, बट आप लोग इसको ये करना है, ये आएगा फीमेल cockroach की तरफ और जो फीमेल की तरफ है वो इस तरफ ये डायग्राम आएगा, ठीक है। फीमेल cockroach का एब्डोमेन होता है शॉर्ट लेकिन ब्रॉड, चौड़ा। ये दिखाई दे रहा है डायग्राम, आप लोग देखो ये डायग्राम चौड़ा दिखाई दे रहा है, ठीक है। और ब्रूड पाउच अभी इसमें दिखाया था, ब्रूड जेनाइटल पाउच देखा, इसमें ब्रूड पाउच पाया जाता है फीमेल में, फीमेल cockroach में ब्रूड पाउच प्रेजेंट होता है, जबकि मेल जो होता है उसमें ब्रूड पाउच एब्सेंट होता है। और मेल cockroach जो होता है, मेल हैव लॉन्गर एंटीना, इसका लंबा एंटीना पाया जाता है, जबकि फीमेल में एंटीना शॉर्ट होता है। मेल cockroach में एनल स्टाइल जो होती है वो प्रेजेंट होती है नाइन्थ सेगमेंट में, जबकि फीमेल cockroach में एनल स्टाइल एब्सेंट होती है, ठीक है। अब ये डायग्राम इसमें देखिए, ये फीमेल का डायग्राम है, इसमें ओपनिंग ऑफ उथिका चैम्बर दिखा रखा है। उथिका पार्ट किसमें पाया जाएगा? फीमेल में। तो ये डायग्राम और ये ब्रॉड चौड़ा है, fifth six seventh, seventh segment clear दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद जो एट्थ नाइन्थ है वो नहीं दिखाई देते, क्योंकि अभी मैंने बताया था आपको कि सेवन्थ जो स्टर्नम होती है, सेवन्थ जो खंड है वो इसका सातवां स्टर्नम चौड़ी और नौकाकार हो जाती है, और आठवीं और नौवीं जो स्टर्ना होती है वो दोनों आपस में मिलकर गाइनेट्रियम गाइनेट्रियम नामक चैम्बर बनाती है, जिसका पिछला हिस्सा क्या कहलाता है? उथिकल चैम्बर, ठीक है। तो ये opening of oothecal chamber female में दिखाई जा रही है, ठीक है। तो ये डायग्राम फीमेल का है, और ये इसमें देखिए कि इधर जो है ये मेल का डायग्राम है, जिसके फिफ्थ सिक्स सेवन्थ एट्थ तक दिखाई दिखाई दे रहे हैं सेगमेंट सारे, और इसमें एनल स्टाइल जो कि मेल में प्रेजेंट होता है वो इसमें एनल स्टाइल दिखाई दे रही है, ठीक है, जो कि डायग्राम मेल का है, ठीक है। तो ये इस डायग्राम को आप दोनों को ध्यान से देखना, ये फीमेल का डायग्राम है और ये मेल का डायग्राम है, ठीक है। अब इसी के साथ ये डायग्राम एक बार मैंने वापस रिकॉल करवाने को आपको भेजा था, साथ में हेड का डोर्सल सरफेस का, फ्रोन्स के नीचे क्लाइपियस लेब्रम पार्ट, ठीक है, और लेबियम, ये देख लीजिए सारे पार्ट्स एक साथ इसमें आ गए हैं। मैंडिबल बगल में दिखाई दे रहे हैं क्योंकि लेब्रम लेटरल साइड में दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि ये ये लेबियल पल्प थ्री डायमेंशन में होता तो आपको क्लियर हो जाता, बट इसमें लेबी मैंडिबल आपको लग रहा है कि ऊपर की तरफ है, बट थ्री डायमेंशन में अगर देखेंगे तो ये नीचे की तरफ दिखाई देगा। और ये नीचे labial, labial palp, maxillary palp, ये सारे माउथ पार्ट्स एक साथ इसमें सारे शो हो रहे हैं। तो इसी के साथ आपका ये जो अपेंडेजेस वाला पार्ट है वो कंप्लीट होता है।